Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो आज हम आपको Educomp Solution पे शेयर एनालिसिस बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में hit the bell icon. I am sorry. सबसे पहले हम आपको कंपनी के बारे में बताएंगे कि कंपनी काम क्या करती है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन हैं, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे कि प्रमोटर के पास कितना स्टेक है, रिटेलर्स के पास कितना स्टेक है एंड क्वार्टरली रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे कि लाइक क्वार्टरली वाइज कंपनी कैसा कर रही है और ईयरली वाइज कंपनी ने कैसा किया है। So let's begin. Educomp Solution एक इंडियन बेस्ड कंपनी है और ये एक एजुकेशन कंपनी है, मतलब एजुकेशन प्रोवाइड करती है। मार्केट कैप देखेंगे तो 46.5 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जहां का स्टॉक प्राइस टू अर्निंग नहीं दिया हुआ है, मतलब ये कंपनी लॉस में है, उस वजह से स्टॉक प्राइस टू अर्निंग नहीं दिया हुआ है। आरओसी और आरओई, आरओई तो कंपनी का दिया हुआ ही नहीं है। आरओसी माइनस थर्टी नाइन पॉइंट फोर, basically ये प्रॉफिट के ऊपर डिपेंड करता है, तो यहाँ पर अगर कंपनी लॉस में है तो इसके रिटर्न्स भी नेगेटिव में ही आएंगे। बुक वैल्यू कंपनी की वो भी बहुत नेगेटिव में है और करंट प्राइस है थ्री पॉइंट एटी रुपीज़, तो ये एक तरह से पेनी स्टॉक है। डेट कंपनी के पास बहुत ज़्यादा है, 2472 करोड़ का कंपनी के पास डेट है, जबकि मार्केट कैप सिर्फ 46.5 करोड़ का है। प्लेज परसेंटेज भी 94.4%, मतलब प्रमोटर के पास जितना भी स्टेक है उसमें से 94.4% उन्होंने प्लेज पे रखा है, तो ये भी नेगेटिव बात है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो नेगेटिव में, ऑब्वियसली नेगेटिव में ही होगा, जब कंपनी के पास प्रॉफिट ही नहीं है तो इंटरेस्ट पे करने की कैपेबिलिटी भी कहाँ से होगी। तो इन शॉर्ट कंपनी लॉस में है, कंपनी का डेट बहुत ज़्यादा है, प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को प्लेज पर रखा है, रिटर्न्स नेगेटिव में है, तो ऑलमोस्ट फंडामेंटली कंपनी अच्छी नहीं लग रही है। अब हम फाइनेंशियल्स देखेंगे तो यहाँ पर 2015 से 2018 तक डेटा दिया हुआ है, 19, 20, 21 का डेटा दिया हुआ ही नहीं है, तो हम फिर पता भी नहीं कर सकते कि अभी कंपनी कैसा कर रही है, लेकिन पास्ट ईयर से हम आपको ये बता सकते हैं कि इस कंपनी में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। 2015 में जैसे कि अगर आप देखेंगे तो 595 करोड़ का रेवेन्यू था, अच्छा खासा रेवेन्यू 595 करोड़ का, लेकिन कंपनी उस पर 1642 करोड़ के लॉस में है। कंपनी इतना रेवेन्यू करने के बाद भी इतना ज़्यादा लॉस में है। 2016 में 588 करोड़ का रेवेन्यू और उसमें 447 करोड़ का लॉस। 2017 में 281 करोड़ का रेवेन्यू डायरेक्ट आधा और 475 करोड़ का लॉस। 2020 में आई I mean mean 18 में 71 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू है। कंपनी का रेवेन्यू देखिए 595 से 71 करोड़ पे आ गया है और कंपनी का लॉस देखिए 2368 करोड़ का लॉस। तो कंपनी का यहाँ पर लॉस के नंबर्स काफ़ी बढ़ गया है और 2018 में तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया था, लाइक 2000 करोड़ का लॉस कंपनी लाइक वो भी क्रॉस कर दिया। तो कंपनी का यहाँ पर रेवेन्यू हो नहीं रहा है, लॉस भी इतना ज़्यादा आ रहा है। तो इसके अभी भी कंपनी ने डिटेल शेयर नहीं की है, मतलब share holding company I mean financial trend नहीं बताया है। तो इन शॉर्ट कंपनी अभी भी लॉस में ही होगी, कंपनी शायद रेवेन्यू भी नहीं कर रही हो। क्वार्टरली रिजल्ट अगर हम देखें तो सेल्स है सिक्सटी करोड़ का, लेकिन एक्सपेंस देखिए सिक्सटी फाइव करोड़ का। तो उसी तरह अभी तो सितंबर 2016, नॉट अभी बट सितंबर 2016 में कंपनी की सेल्स 43 करोड़, दिसंबर में 44, 34 करोड़ और मार्च 2017 में 48 करोड़। तो ये कंपनी की सेल्स हुआ करती थी, लेकिन उसमें अदर इनकम में भी देखी कभी कभी कंपनी लॉस कर ली थी 249 करोड़, 267 करोड़, 298 करोड़। तो कंपनी की जो अदर इनकम मतलब जो दूसरी सोर्स है वहाँ से भी कंपनी इतना हैवी लॉस कर रही है, उस वजह से यहाँ पर ओवरऑल कंपनी के लॉस के नंबर्स बढ़ रहे हैं। 2000 दिसंबर 2016 में भी देखिए कंपनी ने यहाँ पर 34 करोड़ का लॉस किया, 2000 मार्च में 164 करोड़ का लॉस किया। तो कंपनी अदर इनकम की जगह भी यहाँ पर लॉस कर रही है, तो लॉस के नंबर्स इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और ओवरऑल भी देखेंगे तो कंपनी का जो मेन सोर्स है, मतलब जो जो कंपनी एजुकेशन के माध्यम से पैसा कमा रही है, वहाँ पर भी कंपनी का एक्सपेंस इतना ज़्यादा है कि कंपनी प्रॉफिट नहीं अर्न कर पा रही है। तो इन शॉर्ट कंपनी ओवरऑल बहुत ज़्यादा लॉस में थी। प्रमोटर्स के पास से 44.78% का स्टेक था और वो 44.78 ही रहा सितंबर 2021 में भी, लेकिन उसमें से प्रमोटर्स ने 99%, I mean 94% pledge पे रखे हुए हैं। तो ये एक नेगेटिव बात है। फॉरेन इन्वेस्टर्स 0.47, आप खुद देख लीजिए, डिक्रीज इंक्रीज ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से यूज़ करें। डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स 0.19 से 0.11 डिक्रीज कर रही है अपना स्टेक।
गवर्नमेंट 0.02 से 0.01, एट then public 54.35 से 54.64। एट then सब लोग इस शेयर से ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से यूज़ कर रहे हैं या फिर निकल रहे हैं, लेकिन पब्लिक है, रिटेल इन्वेस्टर्स है जो ऐसे शेयर में फंसती जा रही है, मतलब इन शेयर्स को लेते जा रही है। उन्हें लगता है आज तीन रुपये है, कल ये छः रुपये और दस रुपये या फिर सौ रुपये भी हो सकता है, लेकिन कंपनी कुछ कर ही नहीं रही है, कंपनी इतनी ज़्यादा लॉस में है तो वो कैसे ऊपर जाएगी। अगर आपको पेनी स्टॉक भी लेना है तो आप उसके फाइनेंशियल्स देखिए, अगर वो अच्छे लग रहे हैं आपको तो आप उसमें निवेश करिए, लेकिन कंपनी का डेटा भी नहीं है पहली बात, और पास्ट ईयर्स भी अगर आप देखें तो कंपनी इतनी ज़्यादा लॉस में है तो आपको थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। अगर इसके कॉम्पिटिटर्स देखें तो एन आई आई टी है, एपटेक है, जी लर्न है, कंप्यूकॉन सॉफ्ट है, Educomp solution, then Z Z King Inforal and Usha Martin education. तो अगर आप देखेंगे मार्केट कैप तो educomp फिफ्थ नंबर पर आ रही है। स्टिल जेट किंग वगैरह अगर आप देखेंगे तो उनकी सेल्स थ्री करोड़ जितनी है, लेकिन उसी के साथ में नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट भी है zero point sixteen, zero point sixteen का, आई मीन सिक्सटीन लैख का, लेकिन पिछले क्वार्टर वाइज कंपनी का यहाँ पर प्रॉफिट गिरा है उस वजह से। बट ओवरऑल देखेंगे तो भी कंपनी क्वार्टरली वाइज प्रॉफिट में तो है, ये कंपनी तो इतने ज़्यादा लॉस में है। तो इस तरह से आप कंपेयर कर सकते हैं। फाइव ईयर हाई देखेंगे तो सिर्फ इलेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव है, थ्री पॉइंट एट्टी रुपीज़ था आज के दिन, आज भी ये थ्री पॉइंट एट्टी परसेंट नीचे गिरा था। तो ये बस सिर्फ ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से अगर आपको लेना हो तो आप ले सकते हो, बाकी टोटली इस शेयर को अवॉइड करना चाहिए। अगर आपको पेनी में भी लेना है तो आप उसके फाइनेंशियल्स देखें फिर उसमें एंटर करिए, भले ही भले ही वो दस दिन लोअर सर्किट मारेगा, लेकिन अगर कंपनी अच्छी हुई तो वो आएगा ऊपर, तो आप वेट भी कर सकते हो। लेकिन ऐसी कंपनीज के कोई ठिकाने नहीं होते हैं, तो आप अवॉइड ही करिए। I hope आपको educomp सोल्यूशन के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.